तो आप सभी का एक बार पुनः हमारे YouTube channel Shikhar Tendukheda पर स्वागत है। हम अपने YouTube channel पर संपूर्ण मध्य प्रदेश जिलों और संभाग के रूप में पढ़ा रहे हैं। तो आज हम नया संभाग पढ़ने वाले हैं। कौन सा संभाग? शहडोल संभाग। शहडोल संभाग के अंतर्गत आने वाला जिला अनूपपुर जिला। इसके पहले मैं शहडोल संभाग के दो जिले पहले पढ़ा चुके हैं, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाके आप पहले उन जिलों को पढ़ लेना। फिर उसके बाद आज हम पढ़ने वाले हैं किसको? अनूपपुर जिला को। तो आप लगातार वीडियो में बने रहिए। अनूपपुर जिला के अपन वो पॉइंट देखेंगे जो कई बार MP constable, MP SI और मध्य प्रदेश के लगभग जितने भी एग्जाम होते हैं, हर एग्जाम में यहाँ से कोई ना कोई पॉइंट पूछा जाता है। तो आप लगातार वीडियो बने रहिए। हम एक एक पॉइंट को बोर्ड पर लिख देते हैं और एक एक पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो लगातार आप वीडियो में बने रहिए। तो मैंने बोर्ड पर अनूपपुर जिले के कुछ पॉइंट लिख दिए हैं। इसके पहले अपन कोई भी जिला पढ़ते हैं तो उसका यह पॉइंट, यह चार पॉइंट जानना अति आवश्यक होता है। तो हम सबसे पहले नंबर देखते हैं अनूपपुर जिला की जनसंख्या कितनी है। तो कोई भी जिले की जनसंख्या जो वहाँ पर निवास करने वाले व्यक्ति हैं उनकी जो जनसंख्या की माप होती है या जो वहाँ के व्यक्तियों की संख्या होती है उसे वहाँ की जनसंख्या कहते हैं। तो अनूपपुर जिले की जो जनसंख्या है वो कितनी है? सात लाख उनचास हज़ार, सात लाख उनचास हज़ार और से दो सौ सैंतीस, सात लाख उनचास हज़ार दो सौ सैंतीस व्यक्ति यहाँ की क्या है, जनसंख्या है। तो एक बार पुनः देखते हैं कि क्या लिखा है कि अनूपपुर जिले की जो जनसंख्या है वो कितनी है, सात लाख उनचास हज़ार दो सौ सैंतीस व्यक्ति यहाँ की क्या है, जनसंख्या है। अब इसके बाद देखते हैं लिंगानुपात। लिंगानुपात हम प्रत्येक वीडियो में आपको बता चुके हैं। तो लिंगानुपात होता क्या है कि एक हज़ार पुरुषों पर जो वहाँ पर महिलाओं की जो संख्या होती है वह वहाँ का क्या कहलाता है, लिंगानुपात। तो हम देखते हैं कि अनूपपुर जिला का जो लिंगानुपात है, अनूपपुर जिला का लिंगानुपात कितना है, नौ सौ छिहत्तर, नौ सौ छिहत्तर जो यहाँ का क्या है, लिंगानुपात है। तो नौ सौ छिहत्तर का मतलब क्या हुआ कि एक हज़ार पुरुषों पर जो महिलाओं की संख्या है वो कितनी है, नौ सौ छिहत्तर है। अब इसके बाद देखते हैं साक्षरता। तो अनूपपुर जिले की साक्षरता, साक्षरता दर एक्चुअल में कहलाती क्या है कि वहाँ के व्यक्ति कितने प्रतिशत पढ़े लिखे हैं। तो जो अनूपपुर जिले के, अनूपपुर जिला के जो व्यक्ति हैं वो कितने प्रतिशत पढ़े लिखे हैं, सड़सठ दशमलव नौ परसेंट, सड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत व्यक्ति यहाँ के कैसे हैं, पढ़े लिखे हैं। अब देखते हैं जनसंख्या घनत्व। तो सबसे पहले नंबर जान लेते हैं कि जनसंख्या घनत्व होता क्या है कि इकाई क्षेत्रफल में निवास करने वाले व्यक्तियों की जो माप होती है वह उस जिले का क्या कहलाता है, जनसंख्या घनत्व। तो देखते हैं अनूपपुर जिले का जनसंख्या घनत्व कितना है। तो दो सौ व्यक्ति, दो सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, दो सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर अनूपपुर जिले का क्या है, वर्ग किलोमीटर अनूपपुर जिले का जनसंख्या घनत्व है। तो एक बार फिर से देखते हैं कि जो जनसंख्या घनत्व है, अनूपपुर जिले का जनसंख्या घनत्व दो सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर अनूपपुर जिले का जनसंख्या घनत्व है। अब देखते हैं जिले का क्षेत्रफल। तो जिले का क्षेत्रफल कितना है, तो तीन हज़ार सात सौ एक, तीन हज़ार सात सौ तीन हज़ार सात सौ एक यहाँ का क्या है जन मतलब जिले का क्षेत्रफल है तीन हज़ार सात सौ एक वर्ग किलोमीटर, तीन हज़ार सात सौ एक वर्ग किलोमीटर यहाँ का, का क्या है जिले का क्षेत्रफल है। तो उम्मीद करते हैं आपको यह पॉइंट समझ में आए होंगे। अब इसके बाद देखते हैं वह पॉइंट जो कई बार एमपी कांस्टेबल, एमपी एसआई या एमपी के लगभग जितने भी एग्जाम हुए हैं कई बार आपको इन पॉइंटों से क्वेश्चन मिल जाएंगे या आगे चल के आपको मिलेंगे। तो आप लगातार वीडियो में बने रहिए और इसी प्रकार के वीडियो यदि आप और पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल shikhartendukheda को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अब देखते हैं पहला पॉइंट क्या लिखा है कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन को जिला बनाया गया। तो अनूपपुर जिला है जो वो किस डेट को या किस सन को बनाया गया है, ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। तो पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन को जिला बनाया गया है। अब इसके बाद जो वेरी आईएमपी पॉइंट है इसको मोस्ट आईएमपी करके लिख लेना, कई बार एमपी के एग्जामों में पूछा गया है। तो हम देखते हैं कि एशिया का पहला जनजातीय विश्वविद्यालय, कई बार तो इसका नाम ही पूछ लिया जाता है कि एशिया का पहला जनजातीय विश्वविद्यालय कौन सा है, तो उसका नाम है इंदिरा गांधी जनजा इंदिरा गांधी जनजातीय विश्वविद्यालय कहाँ पर है? अमरकंटक में, सॉरी अमरकंटक में है। और जो अमरकंटक किस जिले के अंतर्गत आता है? अमरकंटक अनूपपुर जिले के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके और बहुत सारे पॉइंट हैं वो भी हम एक एक करके बोर्ड पर लिख देते हैं और एक एक पॉइंट पर अपन डिस्कशन करेंगे, तो लगातार वीडियो में बने रहिए। मैंने अनूपपुर जिले के कुछ और पॉइंट बोर्ड पर लिख दिए हैं, अब एक एक पॉइंट पर डिस्कशन करते हैं। तो पहला पॉइंट लिखा है कि अमरकंटक को पवित्र नगर घोषित किया गया है क्योंकि यहाँ पर तीन मुख्य नदियों का उद्गम हुआ है जिसे हम मतलब बहुत पूजनीय मानते हैं, इसलिए अमरकंटक को पवित्र नगर घोषित किया गया है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट में कि अमरकंटक से तीन बहुत मतलब तीन बड़ी नदियाँ, क्या लिखा है, नर्मदा, सोन एवं जोहिला नदी का क्या होता है, उद्गम होता है। तो यह भी पॉइंट पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा जिला है या ऐसा कौन सा जिला है जिससे तीन नदियों का उद्गम होता है, तो उसको वह कौन सा जिला है, अनूपपुर जिला है। यह भी पॉइंट पूछा गया था। और एक बार यह क्वेश्चन पूछा गया था कि नर्मदा नदी का जो उद्गम है यह किस जिले से होता है, तो नर्मदा नदी का उद्गम कौन से जिले से होता है, अनूपपुर जिले से। तो यह भी पॉइंट आप लोग ध्यान रखना। अब इसके बाद में अनूपपुर जिले से अमूर अनूपपुर जिले के एक और स्थान क्या क्या नाम है, अमरकंटक है। अमरकंटक से कौन सा खनिज निकाला जाता है, बॉक्साइट खनिज अमरकंटक से निकाला जाता है। तो यह थर्ड पॉइंट एक बार फिर से डिस्कशन करते हैं। क्या लिखा है कि बॉक्साइट से सॉरी बॉक्साइट खनिज अमरकंटक से निकाला जाता है। अब इसके बाद में यह पॉइंट है कि दूध धारा जलप्रपात, यह कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूध धारा जलप्रपात कहाँ पर है, तो अमरकंटक में है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूध धारा जलप्रपात किस नदी पर है, तो नर्मदा नदी पर है। एक बार ऐसा भी क्वेश्चन पूछा गया था कि दूध धारा जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है, तो दूध धारा जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है, पंद्रह मीटर है। तो यह पॉइंट क्या लिखा है कि दूध धारा जलप्रपात नर्मदा नदी पंद्रह मीटर ऊंचाई और कहां पर है, अनूपपुर में है। तो उम्मीद करते हैं आपको पॉइंट समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके बाद आगे का पॉइंट है कि जैन धर्म का महाकुंभ, जैन धर्म का महाकुंभ अमरकंटक में आयोजित किया गया है और यहाँ पर आदिनाथ की अष्ट धातु की प्रतिमा क्या की गई है, स्थापित की गई है। तो यह पॉइंट एक बार और देखते हैं कि जैन धर्म का महाकुंभ कहाँ आयोजित किया गया था। तो जैन धर्म का महाकुंभ अनूपपुर जिला में आयोजित किया गया था, सॉरी अनूपपुर जिला के अमरकंटक में आयोजित किया गया था और यहाँ पर आदिनाथ की अष्ट धातु की प्रतिमा स्थापित की गई थी। तो इस प्रकार इतने पॉइंट आपको समझ में आए होंगे, उम्मीद करते हैं। इसके बाद कुछ और पॉइंट हैं, यहाँ के पर्यटन स्थल है वो भी हम लिख देते हैं, आप लगातार वीडियो में बने रहिए। यदि वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसके बाद में अनूपपुर जिला का मैंने कुछ और पॉइंट लिख दिए हैं, इन पॉइंटों को भी अपन देखते हैं। तो पहला क्या लिखा है कि चचाई थर्मल पावर स्टेशन अनूपपुर में है, या यह भी स्थान कहाँ पर है, चचाई थर्मल पावर स्टेशन अनूपपुर में है। अब इसके बाद देखते हैं अमरकंटक में एक ताप विद्युत केंद्र है। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र भी कहाँ पर है, अमरकंटक में है, जो कि काय में आता है, अनूपपुर जिले में आता है। और यहाँ पर लगभग 300 मेगावाट की क्या बिजली पैदा की जाती है या बिजली बनाई जाती है। अब इसके बाद तो अनूपपुर जिला के अब देखते हैं पर्यटन स्थल। तो पर्यटन स्थल जो कि माई की बगिया, यह वेरी आईएमपी है, यह कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि माई की बगिया कहाँ पर है। तो माई की बगिया कहाँ पर है, अमरकंटक में है, जो कि काय के अंतर्गत आता है, अनूपपुर जिले के अंतर्गत आता है। तो माई की बगिया, भृगु ऋषि की गुफाएं, नवग्रह मंदिर, कबीर चौरा और जल जलेश्वर महादेव मंदिर, आदिनाथ मंदिर आदि दर्शनीय हैं। तो इतनी चीज़ें, यह पूरी चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं, अनूपपुर जिला के अंतर्गत आती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बहुत आया होगा। तो यदि आपको वीडियो समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं अजय तिवारी आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।